यहाँ आपको कह रहे हैं कि the average of marks of 28 students in mathematics was 50। 28 स्टूडेंट्स हैं, उनके एवरेज मार्क्स जो आए हैं वो आए हैं 50। 8 स्टूडेंट्स लेफ्ट, 8 बच्चे स्कूल छोड़कर चले गए हैं, तो कितने बच्चे बचे हैं अब 20। तो इनकी एवरेज क्या होती है कि इनकी एवरेज 5 बढ़ जाती है, जो 50 थी वो 55 हो जाएगी। आपसे इन्होंने कहा है what is the average of marks obtained by the students who left the school, जो स्कूल छोड़ के गए उनकी एवरेज क्या होगी। तो चलिए ज़रा देख लेते हैं। पहले तो हम क्या करते हैं, सम निकालते हैं किसका, 28 स्टूडेंट्स का। इनका एवरेज कितना था, था 50। तो जब आप इसे कैलकुलेट करोगे ना तो ये आएगा आपका 1400। और अब हम सम किसका निकालेंगे, जब 8 बच्चे स्कूल छोड़ के चले गए तो कितने बचे हैं 20, इनकी एवरेज कितनी है 55। तो जब आप इसे कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 1100। इसमें से 28 स्टूडेंट्स में से अगर हम 20 स्टूडेंट्स के मार्क्स हम लेस करें तो कितना आता है 300। और 28 से 20 इसमें से अब स्टूडेंट्स बचे हैं कितने छोड़ के चले गए 8, यानी कि 8 स्टूडेंट्स का टोटल कितना है 300। तो इसका एवरेज निकालने के लिए क्या करेंगे, 3 से 8 से डिवाइड कर देंगे। तो जब आप इसे डिवाइड करते हो तो आपको क्या पता चलता है, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स पॉइंट ज़ीरो, यानी कि, अ, एट फाइव ज़ा फोर्टी। करके देख लो आप, अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये कैसे मैंने कर दिया। तो जब आप इसे करोगे तो ये ऐसे आएगा, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर कैरी सिक्स, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिर 4 पॉइंट लगाएंगे यानी कि डेसिमल लगाओगे तो ये आ जाएगा आपका एट फाइव ज़ा फोर्टी। ओके, तो 37.5 इज द आंसर।